तो दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का CRICKET साझेदारी के एक और नए वीडियो में। और आज सबसे बड़ी खबर ये आई, मतलब कल रात को आई एक्चुअली, कि Chetan Sharma जी और उनकी जो पूरी selection committee है उनको बर्खास्त कर दिया गया है। सुबह सुबह भाई आज हम उठे और ऐसे ही हमने खोला ट्विटर, तो ये हमने खबर सुन पढ़ ली। अभी कल रात को तो हमें पता नहीं था कि ये हुआ है, मगर फिर भी ये देखिए, मैं तो कहता हूँ BCCI ने एक कदम उठाया, एक स्ट्रिक्ट एक्शन उन्होंने लिया selectors के सामने, selection committee के सामने, और उन्होंने दिखाया कि वो खुश नहीं है, वो खुश नहीं है 2021 के जो परिणाम आए, वो खुश नहीं है जो 2022 में हम सेमीफाइनल में हारे। और बाय the way ये तो नया BCCI है, ना ही वहाँ पर सौरव गांगुली है, ट्रेजरर भी चेंज है, सेक्रेटरी ऑब्वियसली वही है, बट BCCI खुश नहीं था selector से। और अब एप्लीकेशंस डालनी होगी जो, जो लोग selector बनने के लिए, मेन टीम के selector बनने के लिए इंटरेस्टेड है। अब क्या क्राइटेरिया रहता है ये मैं आपको बताता हूँ। कम से कम 60 टेस्ट मैचेस खेलने होते हैं, या फिर 30 फर्स्ट क्लास मैचेस खेलने होते हैं, या फिर 10 वनडे और 20 फर्स्ट क्लास मैचेस खेलने होते हैं। ये तीन क्राइटेरिया होती है। और वो जो इंसान जो कि कर रहा है उस पोस्ट के लिए एप्लीकेशन दे रहा है, वो 5 साल से अधिक वर्ष के लिए वो रिटायर हो जाना चाहिए, और 5 साल से ज़्यादा उसने BCCI की कोई भी पोस्ट हैंडल नहीं करी हो, ऐसा होना चाहिए। ये जो selectors इस वक्त बर्खास्त हुए वो भी वापस डाल सकते हैं। बाय the way 4 ही selectors थे, जैसे कि मैं मतलब हमने आपको पहले भी बताया था कि वेस्ट जोन के जो selector है उनका कार्यकाल बहुत पहले ख़त्म हो चुका था। तो पिछले एक साल से जो आपकी टीम चुनी 2021 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और 22 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, वो दोनों ही वर्ल्ड कप की टीम है, सिर्फ 4 selectors ने चुनी और ऑब्वियसली टीम मैनेजमेंट ने चुनी। अब ये मैं क्यों कह रहा हूँ टीम मैनेजमेंट ने चुनी, जो कोच है या हमारे कप्तान है, ये एक बहुत ही बड़ा कन्वेंशन है कि जो कोच और कप्तान मांगते हैं ना, वो selectors बहुत आसानी से दे लेते हैं। पहले एक टाइम था जब दिलीप, दिलीप वेंगसरकर selector थे और उन्होंने बहुत ही बड़े-बड़े फैसले लिए थे, कड़े फैसले लिए थे। कप्तान कहते थे मुझे ये प्लेयर नहीं चाहिए, बट अगर दिलीप वेंगसरकर उस प्लेयर को ट्रस्ट करते थे, सपोर्ट करते थे, तो वो खेलता था। और ऐसा हुआ है और उन्होंने खुद ने भी ये बात बोली। I think Virat Kohli के लिए उन्होंने बोली थी कि कप्तान नहीं चाहते थे, मतलब कप्तान कोई उनके अगेंस्ट नहीं थे, बट टीम मैनेजमेंट इस वक्त उनको टीम में नहीं लाना चाहता था, बट दिलीप वेंगसरकर का ऐसा मानना था कि इस बंदे को खेलना चाहिए। अभी ऐसा उनका बयान कुछ साल पहले आया था, एग्जैक्ट तो मुझे आइडिया नहीं है क्या बयान था, मगर फिर भी ये मैं बात आपसे शेयर करता हूँ। अब देखिए क्यों चीफ selector और उनकी selection committee को निकाला गया।
एक सबसे बड़ा रीज़न था, हम जो पिछले दो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में परफॉर्मेंस कर कर आए। दो हज़ार इक्कीस T twenty world cup Dubai मतलब यू ए दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जिस तरीके से हम ऑस्ट्रेलिया में प्रदर्शन कर कर रहे हैं। सिलेक्शन प्रॉब्लम सबसे बड़े इश्यू रहे हैं और वो दोनों ही वर्ल्ड कप जो हम हार कर आए, उन दोनों में ही वर्ल्ड कप में सिलेक्टरों की बहुत बड़ी भूमिका थी। पिछली बार भी युजवेंद्र चहल थे उस नाम की लिस्ट में जो सिलेक्ट एक्चुअली हुए ही नहीं पंद्रह में। और 2022 में भी युजवेंद्र चहल जो जिनको ग्यारह खेलने को ही नहीं मिली। ऐसा कहा जाता है कि अब Hardikpandya अगले कप्तान बनेंगे और वो rohitsharma जी को BCCI की तरफ से कह दिया गया है, सोर्सेज से जो खबरें आती रहती है। Hardikpandya अगर आपके अगले कप्तान हैं, नई सोच लेकर आएँगे, वो हो सकता है आपके कुछ सीनियर प्लेयर्स आपको टी ट्वेंटी CRICKET में खेलते हुए नज़र ना आए। नाम लूँ या नहीं मुझे नहीं पता, बट इस वक्त मैं नाम लेना नहीं चाहूँगा। बट जो मुझे लगता है बहुत सारे सीनियर प्लेयर्स आपको टी ट्वेंटी CRICKET में खेलते हुए नज़र नहीं आने वाले। आ, कुछ हो सकता है इक्का दुक्का exception, but let us see क्या होता है। आ, अब देखिए एक और जो selection committee की बात रहती है, टीम मैनेजमेंट के वो येस मैन नहीं होने चाहिए। ऐसा नहीं टीम मैनेजमेंट जो बोले वो आप उनको दे दो। इस बार भी क्या हुआ था, आ, ऐसा कहते हैं, सोर्सेस कहते हैं कि मतलब हमारे सोर्सेस तो कोई नहीं है, बट कहीं ना कहीं अखबार में छपता रहता है या कहीं पर चलता रहता है कि कप्तान ने एक्स प्लेयर को मांगा, selectors ने दे दिया। कप्तान या कोच ने मांगा, selectors ने दे दिया। कप्तान की बहुत बड़ी से होती है इस selection committee की मीटिंग्स में, मैं मानता हूँ, बट यार selectors का भी ये फ़र्ज़ बनता है, selectors के भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखिए selectors की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कि वो जहाँ उनको लगे कि ये प्लेयर डिज़र्व करता है, जहाँ उनको लगे ये प्लेयर शायद डिज़र्व नहीं करता, वो वो कैप्टन और कोच को बताए कि नहीं हम इसका समर्थन नहीं करते। selectors की ये भी ड्यूटी रहेगी कि किस फॉर्मेट में कौन सा खिलाड़ी सूट कर रहा है, ये उनको पहचानना होगा। क्या इस selection committee में आ, वो चीज़ दिखी थी? मैं आपका आप पर छोड़ता हूँ, वो आप सोचिए। मेरे मेरे विचार में आपको नहीं दिखी थी। आप वही जो आप टी ट्वेंटी CRICKET तीन चार साल पहले खेलते थे, वही टी ट्वेंटी CRICKET आप अब भी खेलते हो। आपको अभी भी लगता है एक सौ पैंसठ, एक सौ सत्तर रन आपको मैच जिता कर चले जाएँगे। नहीं, ये नहीं होने वाला है। देखिए एक और चीज़ जो पता चलती है मतलब selectors की जब मैं बात करता हूँ बड़े बड़े इस बार आप देखिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की स्क्वाड अनाउंस हुई, एशिया कप की स्क्वाड अनाउंस हुई, ये दो बड़े टूर्नामेंट्स थे, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई। और न्यूजीलैंड की टीम जब अनाउंस हुई तब प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर हुई थी, Chetan Sharma जी आए थे, बट वो इसलिए भी आए थे कि हो सकता है वहाँ पर कुछ कड़े सवाल आपको उनसे पूछे भी जाते, हो सकता है, ऐसे कुछ पूछा नहीं गया उनसे। उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि अब हम अलग brand of T twenty cricket खेलना चाहते हैं। पता नहीं क्या होता है, वो देखते हैं आगे अब जो हमारे selectors आएंगे। अब ये तो जाहिर है कि कोई मतलब मीडिया को भी बताया नहीं जाता है, मीडिया को भी लीक्स पर डिपेंड करना पड़ता है। यही जो selector होता है वही लीक करते हैं, BCCI के अधिकारी भी लीक करते हैं कि भाई ये है, इस इस प्लेयर को हम टीम में रख रहे, इसको नहीं रख रहे, इसको हम कप्तान बना रहे, इसको नहीं बना रहे। देखिए विराट कोहली जब कप्तान थे, उन्होंने टी ट्वेंटी की कप्तानी खुद छोड़ी, उसके बाद वनडे उनको छुड़वाई गई। आ, क्या कहकर कि हमें एक ही वाइट बॉल का कप्तान चाहिए। भाई साहब अब आपके वाइट बॉल के कप्तान अलग अलग होंगे। टी ट्वेंटी के कप्तान अगर hardikpandya है, वनडे के rohitsharma रहेंगे, टेस्ट में rohitsharma ही रहेंगे। अब अलग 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 खबरें आती है कि हम तीनों फॉर्मेट के तीन अलग कप्तान बनाएंगे। भाई ऐसे नहीं चलती CRICKET मेरे ख्याल से। देखिए आप एक्चुअली जिस तरीके से आपने कैप्टनसी हैंडल की, आपने आठ दस लोगों को तो कप्तान बना दिया। के एल राहुल कप्तान बन चुके हैं, अब पता नहीं टी ट्वेंटी CRICKET खेलेंगे नहीं खेलेंगे। ऋषभ पंत को आपने कप्तान बना दिया था, आपने hardikpandya को कप्तान बनाया, आपने जसप्रीत बुमराह को टेस्ट में मौका मौका दिया, अजिंक्य रहाणे को आपने टेस्ट में मौका दिया था। उससे बीच बीच में शिखर धवन भी कप्तान बन गए वनडे टीम के। अब क्यों वो बने कि हमारे सीनियर्स को रेस्ट चाहिए, वर्कलोड मैनेजमेंट। बट अगर अब हमारे सीनियर्स टी ट्वेंटी फॉर्मेट ही नहीं खेलते, अगर वो T20i नहीं खेलते, फॉर्मेट तो वो खेलेंगे आईपीएल में ऑब्वियसली, अगर वो नहीं खेलते तो फिर वर्कलोड मैनेजमेंट क्यों? फिर शायद हो सकता है वहाँ पर भी सवाल उठे। एक और चीज़ जो मतलब आई थिंक आई होप जो हमारी अगली selection committee जो भी आती है, बहुत ही सोचे समझे तौर पर आएगी और जो भी होता है, मगर मेरे ख्याल से जो अगली selection committee है उनको एक चीज़ तो होनी चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए कि भाई जब कोई बड़ा टूर्नामेंट हम हार कर आते हैं तो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, हम जीत कर आए तो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, हम कोई टीम सिलेक्ट करें तो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो। मतलब ऑब्वियसली अगर।
सीरीज़ को इतनी बड़ी नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं, बट यार आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जा रहे हो, आपने एक बहुत बड़ा फैसला लिया हाँ, कि हम रविचंद्रन अश्विन को रखेंगे, हम रवि बिश्नोई को टीम में नहीं रखेंगे, ठीक है, एशिया कप के बाद। अब क्यों रविचंद्रन अश्विन को प्रेफर किया गया वो हमें कहाँ पर पता चलता है? As per a BCCI source. ठीक है, वो तो एक एग्जाम्पल हुआ, अश्विन तो मतलब अश्विन की कोई गलती नहीं है उसमें, मैं कहता हूँ selectors की गलती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर आप बोलो मीडिया को क्यों हमने इस खिलाड़ी को चुना या इस खिलाड़ी को नहीं चुना, क्यों संजू सैमसन को मौका नहीं दिया जाता, क्यों पृथ्वी शॉ को मौका नहीं दिया जाता। कि selectors अगर आकर बोलते हैं मीडिया को तो कोई बात बनेगी भाई, ऐसे तो बात नहीं बनने वाली है। तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं। ये BCCI पर हमने बात करी, BCCI और selection committee की हमने बात करी, और मेरे ख्याल से अब अगली जो selection committee है वो टी ट्वेंटी CRICKET को कैसे देखती है वो हमें ज़रूर देखना होगा, क्योंकि टी ट्वेंटी CRICKET भी बहुत जल्दी इवॉल्व होता है। रविचंद्रन अश्विन खुद बहुत बड़े क्रिकेटर, उन्होंने खुद कहा कि देखिए शायद हमारे जो प्लेयर्स है अभी, या हमारे एक्स प्लेयर्स है, या हमारा मीडिया है, या हमारे फैंस है, वो टी ट्वेंटी CRICKET को इतने अच्छे से नहीं समझते। वो बिल्कुल एक फैक्ट हो सकता है कि शायद हम टी ट्वेंटी CRICKET को समझ ही नहीं रहे कि वो किस तरीके की उसमें स्टाइल ऑफ प्ले चाहिए आपको, उसमें क्या नीड्स है, क्या वांट्स है गेम के, क्या फॉर्मेट है। टी ट्वेंटी CRICKET एक अलग ही फॉर्मेट है, तो उसके लिए मैं आशा करता हूँ भारतीय टीम अच्छे अच्छे स्टेप्स ले, मेजर्स ले। और by the way Chetan Sharma ji और जो selection committee गई, अब उनका तो कुछ कर नहीं सकते हम, बट अब जो भी अगली selection committee आए वो सही प्लेयर्स चुने, मेरिट पर प्लेयर्स चुने, और देखते क्या होता है। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और CRICKET साझेदारी के साथ साझेदारी जोड़ लीजिए। Thank you, take care and bye bye.